जंगल के अंधेरे में आज एक प्रेमी जोड़ा काफी डरा हुआ था। टॉम एमा को समझा रहा था कि हमें जान बचाने के लिए भागना होगा। ये दोनों जंगल में वीकेंड मनाने आए थे, लेकिन अब एक किलर इनके पीछे पड़ गया था। एमा भाग भाग कर पूरी तरह से थक चुकी थी और टॉम उसे भागने के लिए समझा रहा था। अचानक टॉम के पेट पर वार होता है और ये वार उसी किलर ने किया था जो उनके पीछे लगा हुआ था। अब किलर के सामने सिर्फ एमा ही जिंदा बची थी और वो खुद की जान बचाने के लिए पूरी ताकत से दौड़ती है। किलर के डर से उसकी पूरी थकावट दूर हो गई थी और वो भागकर एक कैंप साइट पर पहुंच जाती है, जहां पर भी कई लाशें थी और इन सबको भी किलर ने ही मारा था। अपने आसपास लाशें ही लाशें देखकर एमा बहुत डर गई थी। इसी दौरान एक जख्मी लड़की को होश आता है और एमा भागकर उसके पास जाती है। जख्मी लड़की उससे कहती है कि मेरा नाम जूलिया है और एक किलर ने मेरे सभी दोस्तों को रगड़ दिया। उसकी बात सुनकर एमा उसके हाथ खोलने लगती है और उसी पल उनके पीछे किलर पहुंच जाता है। किलर को सामने देखकर एमा जल्दी जल्दी जूलिया के हाथ खोलती है और तभी वो दोनों किलर के ट्रैप में फंस जाती हैं। किलर ने जूलिया के सिर पर ट्रैप लगाया था ताकि अगर वो भागने की कोशिश करे तो वो मारी जाए। अब एमा के कंधे में एक बड़ी सी लकड़ी घुसी हुई थी, जबकि जूलिया लकड़ी के वार से मर गई थी। एमा को ट्रैप में फंसा देखकर किलर दूसरा ट्रैप बनाने लगता है और मौका देखकर एमा अपने कंधे से लकड़ी निकाल देती है। इस लकड़ी के कारण एमा बहुत जख्मी हो गई थी और उसकी आवाजें सुनकर किलर भी उसके पास आ जाता है। वो पहले उसकी इज्जत लूटने का फैसला करता है, लेकिन एमा की जख्मी हालत देखकर वो अपना फैसला बदल लेता है। अब उसने एमा को मारने का फैसला कर लिया था कि तभी एमा के हाथ एक पेन लगता है। वो जल्दी जल्दी पेन उठाकर किलर पर वार करती है। किलर पर इस वार का कोई ज्यादा असर नहीं होता और ना ही जख्मी एमा भागने में सफल होती है। किलर उसे एक बार फिर से मारने की कोशिश करता है, जबकि एमा पीछे हटकर खुद को बचा रही थी। इसी बीच एमा का शरीर एक रस्सी से टकराता है, जिसके बाद किलर अपने ही ट्रैप में फंसकर मारा जाता है। किलर उसी ट्रैप में फंसकर मारा गया था जो उसने अभी अभी बनाया था। हमारी आज की कहानी इसी एमा नाम की लड़की पर आधारित है, जो किलर को मारकर अपनी जान बचाने में सफल हुई थी। 5 सालों बाद एमा आज भी उस रात को कभी नहीं भूली थी जिस रात को उसका सामना किलर से हुआ था। वो अपने घर में अकेली ही रहती थी और कभी कभी छोटी छोटी आवाजें सुनकर भी डर जाती थी। एमा एक लॉन्ड्री शॉप में काम करती थी और वहाँ पर भी वो किसी से ज्यादा बात नहीं करती थी। वो पूरा दिन शॉप में बिताती थी और रात होते ही अपने घर वापस आ जाती थी। थोड़े दिनों बाद शॉप में काम करने के लिए एक नया लड़का आता है और इस लड़के का नाम निक था। एमा हमेशा चुपचाप अपना काम करती रहती थी और ये बात निक को थोड़ी अजीब लगती थी। उसे लगा कि शायद एमा का कोई दोस्त नहीं, इसीलिए शायद वो हमेशा चुपचाप रहती होगी। एक दिन एमा काम करते करते काफी लेट हो जाती है, जबकि शॉप में काम करने वाले बाकी सभी लोग चले गए थे। निक के समय स्टोर में था और एमा अकेले ही शॉप में काम कर रही थी। काम करते करते एमा को लगता है कि जंगल वाला किलर लौट आया और इस बार वो उसे मार देगा। उसी समय निक भी शॉप में वापस लौट आता है, जिसे देखकर एमा राहत की सांस लेती है।
दरअसल एमा को कभी कभी दौरा पड़ता था और इस दौरे के कारण उसे किलर फिर से दिखाई देने लग जाता था। एमा की हालत देखकर निक उसे घर तक लिफ्ट देने का फैसला कर चुका था, लेकिन डरी हुई एमा उससे कहती है कि आज की रात मैं अकेली नहीं रह सकती। उसकी बात सुनकर निक उससे कहता है कि मैं अपने दोस्तों के साथ रहता हूँ, अगर तुम चाहो तो आज की रात तुम हमारे साथ रह सकती हो। निक की बात मानकर एमा उसके साथ चली आती है। निक और उसके दोस्त एक किराए के घर में रहते थे। वो सभी एमा का स्वागत करते हैं और साथ ही साथ उसे खाने के लिए भी पूछते हैं। निक के साथ दो लड़के और दो लड़कियां रहती थीं। लड़कों का नाम जियो और जिम था, जबकि लड़कियों का नाम डॉनी और हार्ले था। अगले दिन सुबह डॉनी एमा को जगाती है और फिर वो उसे अपने कमरे में ले जाती है, जहां आकर वो काफी देर तक बातें करती है और फिर अपने अपने काम पर चली जाती है। अब एमा और डॉनी एक दूसरे से अक्सर मिलती रहती थी और देखते ही देखते उनके बीच गहरी दोस्ती हो जाती है। कुछ दिनों बाद एक पुराने स्टूडियो में निक और उसके सभी दोस्त वीकेंड मनाने यहाँ आ चुके थे। डॉनी अपने साथ एमा को भी यहाँ लाती है और उसकी खूबसूरती देखकर सभी लोग हैरान होते हैं। आज एमा पूरी तैयार होकर यहाँ आई थी और उसे देखकर जिम कहता है, तुम बहुत अच्छी लग रही हो। एमा अपनी तारीफ सुनकर शर्मा गई थी और तभी उसके पास निक आकर उसे पीने के लिए दारू देता है। इस स्टूडियो में निक का एक और भी दोस्त था जिसे इंदुलेखा की जरूरत थी और उसका नाम वैन था। एमा की नई लुक देखकर हार्ले भी बहुत खुश थी और वो निक से कहती है, एमा यहाँ पहली बार आई है निक, तुम इसे पूरा स्टूडियो दिखाओ। उसकी बात मानकर निक एमा को स्टूडियो के अंदर ले जाता है। स्टूडियो में आकर वो दोनों एक दूसरे को चाटने लगते हैं और इसी बीच किलर पीछे से आकर निक को मार देता है। अब एक बार फिर किलर के सामने सिर्फ एमा बची थी और वो किलर को देखकर बहुत डर चुकी थी। अब किलर जल्दी जल्दी निक के ऊपर बैठकर उसका पेट चीरने लगता है और ये सब देखकर एमा गला फाड़कर चिल्लाती है। किलर जिस तरह निक को चीर रहा था उसे देखकर एमा को बहुत गुस्सा आता है। वो जल्दी जल्दी पास पड़ी एक कुल्हाड़ी उठाती है और उस कुल्हाड़ी से किलर के सिर पर वार कर देती है। इस वार से किलर नीचे गिर गया था, जिसके बाद एमा उस पर टूट पड़ती है। वो बिना रुके उस पर लगातार वार कर रही थी, जिसके कारण देखते ही देखते वो और उसकी कुल्हाड़ी खून से लाल हो जाती है। एमा को यकीन नहीं हो रहा था कि उसने गुस्से में आकर किलर को काट दिया और तभी उसे अपने सामने हार्ले नजर आती है। हार्ले जहाँ एमा की चीखें सुनकर आई थी, लेकिन यहाँ का नजारा देखकर उसके फेफड़े खुल गए थे। एमा अभी भी निक के ऊपर बैठी थी और तभी उसे हार्ले की जगह किलर दिखने लगता है। दरअसल स्टूडियो में आते ही एमा को दौरा पड़ गया था, जिस कारण उसे निक किलर लगने लगा था। निक को मारने वाली एमा ही थी और दौरा पड़ने के कारण अब वो पूरी साइको बन गई थी। अब जैसे ही एमा उसकी तरफ बढ़ने लगती है तो हार्ले जोर से चिल्लाती है, लेकिन बच नहीं पाती। हार्ले की चीख बाहर खड़ी डॉनी ने भी सुन ली थी, लेकिन उसके बाकी दोस्त चीख की तरफ ज्यादा ध्यान नहीं देते। स्टूडियो के बाहर लियो, वैन और वैन की दोस्त लीजा एक तरफ खड़े थे, जबकि दूसरी तरफ डॉनी के पास जिम खड़ा था। लेकिन हार्ले की चीख ने सिर्फ डॉनी का ध्यान ही खींचा था। अब डॉनी अकेली ही स्टूडियो के अंदर आती है और तभी वैन की दोस्त लीजा भी वॉशरूम करने स्टूडियो में चली जाती है। वो वॉशरूम करने जैसे ही सीट पर बैठती है तो वहाँ कोई और भी आ जाता है। लीजा को लगा कि शायद ये डॉनी होगी और उसी पल वॉशरूम की लाइट बंद हो जाती है।
लीजा जल्दी जल्दी सीट से उठकर अंधेरे में ही आगे बढ़ने लगती है, लेकिन एमा रास्ते में ही उसे मार देती है। स्टूडियो के अंदर अब सिर्फ डॉनी ही बची थी, जबकि दूसरी तरफ एमा ने बाहर निकलकर वैन को भी रगड़ दिया था। वैन की मौत देखकर लियो और जिम हक्के बक्के रह गए थे। अब एमा को लियो भी किलर दिखने लगता है, जिसके बाद वो उसकी ओर बढ़ने लगती है। इसी दौरान जिम बीच में आकर किसी तरह एमा को रोक लेता है। फिर वो लियो से कहता है कि हमें जल्दी जल्दी पुलिस को बुलाना होगा। उसकी बात मानकर लियो भी जल्दी जल्दी पुलिस का नंबर डायल करता है, मगर इससे पहले कि वो पुलिस को कुछ बता पाता तभी एमा जिम के पेट पर चाकू मार देती है। इस वार से जिम तड़प उठा था और उसके संभलने से पहले ही एमा उस पर कुल्हाड़ी से वार कर देती है। दूसरी तरफ डॉनी की नजरों के सामने निक और हार्ले की लाशें पड़ी थीं। लाशों का हाल देखकर वो अंदर तक कांप गई थी। उधर एमा ने जिम के भी बुरे हाल कर दिए थे, जिसके बाद लियो डरकर वहाँ से भागता है, मगर एमा से बचना आसान नहीं था। वो भी भागकर लियो को पकड़ लेती है और फिर उसे तड़पा तड़पा कर मार देती है। लियो की मौत के बाद ही डॉनी स्टूडियो से बाहर निकलती है। एमा की नजर जैसे ही उस पर पड़ती है तो उसे वो भी किलर नजर आने लगती है। वो जैसे ही डॉनी की तरफ बढ़ती है तो डॉनी डरकर स्टूडियो में आकर उसका दरवाजा बंद कर लेती है, मगर एमा बंद दरवाजे पर भी लगातार वार करती है, जिसके बाद डॉनी स्टूडियो में कहीं छुपने की जगह ढूंढने लग जाती है। उसके पीछे पीछे ही एमा भी दरवाजा तोड़कर स्टूडियो में घुस जाती है और उसे अंदर देखकर डॉनी और भी डर गई थी। अब दोनों लड़कियों के बीच जोरदार लड़ाई होती है और इस लड़ाई में वो अपने अपने हथियार भी उठा लेती है। लड़ाई के आखिर में एमा अपनी ही गलती से तड़प तड़प कर मर जाती है और उसकी मौत देखकर डॉनी जोर जोर से रोती है। डॉनी एमा की अच्छी दोस्त थी और डॉनी को उसकी मौत का बहुत दुख था। थोड़ी ही देर बाद जब वो स्टूडियो से बाहर निकलती है तो उसकी नजर अपने दोस्तों की लाशों पर पड़ती है। अपने दोस्तों का हाल देखकर डॉनी बहुत दुखी थी और वो जैसे ही वहाँ से जाने लगती है तो उसे जिम के जिंदा होने का पता चल जाता है। इसके बाद वो उसे उठाकर स्टूडियो से बाहर जाने लगती है, लेकिन तभी एमा पीछे से आकर जिम को काट देती है। अब एमा के सामने सिर्फ और सिर्फ डॉनी ही बची थी। वो जैसे ही उसे मारने लगती है तभी उस पर कई गोलियां चलती है। एमा पर गोलियां पुलिस ने चलाई थी और उनकी गोलियों ने एमा को मार दिया था। लियो ने जब पुलिस को फोन किया था तभी पुलिस को पता चल गया था कि यहाँ जरूर कोई गड़बड़ है। कहानी के आखिर में सिर्फ डॉनी ही जिंदा बची थी और अब वो पुलिस के पास पूरी तरह से सुरक्षित थी। पुलिस वाले उसे जैसे ही गाड़ी में बिठाने लगते हैं तो उसे भी एमा दिखाई देती है। यकीनन जो दौरे एमा को पड़ते थे वो अब डॉनी को पड़ने लगे थे। इस कहानी में हमें यही दिखाया गया है कि जुर्म भले ही खत्म हो जाए मगर उसका असर विक्टिम पर कई साल रहता है। हमारी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।